हेलो एब्रीवन, हाई गोर्ट भर्टी 2024 का एक नया नोटिफिकेशन जारी हुआ है, सैलरी यहाँ पर 19,500 से 62,000 तक आप लोगों को मिलने वाली है, सरकारी पर्मानेंट नौकरी रहेगी, असिस्टेंट ग्रेड थर्ड की पोस्ट रहने वाली है, सब भी राजियों के कैंडि यहाँ पर अपलाए कर सकते हैं, असिस्टेंट ग्रेड थर्ड में जो है, वो कम्प्यूटर की जो है, आप लोगों के पास अगर कोई डिप्लोमा है, तो आप यहाँ पर वो फॉर्म बिल्कुल भर सकते हैं, लेवल 4 के अकोर्डिंग आप लोगों की पेस्केल रहेगी, 19, 20,500 से 62,000, जो की थमनेल में भी मैंने आप लोगों को दिखाई है, नमबर और पोस्ट जो है, यहाँ पर है, 143, क्वालिफिकेशन के अगर हम बात करें, तो एनी ग्रेजवेट, कोई भी जो है, जिसने इसनातक किया है, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में, तो वो यहाँ पर तरह पर है, और साथ में यहाँ पर एक साल का डिपलोपा कॉर्स मांगा गया है, कंप्यूटर में, तो आप यहाँ पर इसनातक है, तो यहाँ पर वेकांजी आई है, दो । क्वालिफिकेशन को अगर हम बात करें, तो अनी रिजर्व कैटिगरी, जनल कैटिगरी की 72 सीट ह 23 है ST की 28 है और OBC की 20 है ठीक है उसके बाद जो है important बाद मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पर age 30 एर है 30 साल जो है वो age यहाँ पर रखी गई है vacancy कहां से आई है तो मैं आपको बता दू हाई अच्छे से देख लेंगे जो भी 36 गड़ के निवासी है क्योंकि यहां पर लिखा है कि 30 एर तो general category की जो other state के student है उनकी रहेगी और minimum जो है 21 साल बागी जो 36 गड़ के निवासी है तो उनकी जो है age है 40 साल तक ठीक है और यहाँ पर age relaxation भी जो है दिया गया है चतिसगर के निवासी हैं को SCST category या फिर OBC category तो इनको जो है 5 साल की छूट है और भी जो है 10 साल की छूट है यहाँ पर woman candidate को next important चीज हम देख लेते हैं यहाँ पर जो selection रहेगा आप लोगों का तो एक written exam होगा और skill test होगा काफी जो है easy रहेगा written exam क्योंकि यहाँ पर 50 questions जो है आप लोगों के पूछे जाएंगे negative marking जो है वो बिलकुल नहीं है no negative marking पूछा कह जाएगा यहाँ पर 50 questions में तो English knowledge English के जो है question होंगे making of a small sentence चोटे जो है sentence आप लोगों को English में बनाने को दिये जाएंगे spelling से संबंदित पूछा जाएगा और vocab पूछी जाएगी दूसरा जो part है वो knowledge of computer operation का इसी जो 50 questions में ही आप लोगों के computer से संबंदित जो है knowledge पूछी जाएगी next यहाँ पर दूसरा जो आपका test होगा skill test जिसमें computer typing रहेगी आपकी हिंदी और English में हिंदी में 250 words in 10 minutes और English में 300 words in 10 minutes ठीक है 10 minutes में 300 words आप लोगों को English typing करनी होगी तो यहाँ पर जो है यह 50-50 marks के रहेंगे और यहाँ पर the typing test will be conducted in तो यह जो है इस font में आप लोगों को typing test जो है वो आप लोगों को करना होगा तो आपने computer course किया है डिपलोमा किया है तो आप देख लें यहाँ पर लिखा है कि half marks to be deducted for each mistake प्रतिक गलती के लिए आप लोगों के जो हो असिस्टेंट grade 3rd in high court of 36 विलासपूर इस पर आप क्लिक करेंगे और आपके सामने जो है advertisement आ जाएगा यहाँ पर पेज नंबर 5 पेजों की ही पीडिया फाइल है तो लास्ट पेज में ही जो है वो बिलकुल डेटेल में लिखा हुआ है how to apply कैसे जो है आप लोग जो है वो apply करेंगे तो सबसे पहले आप लोगों को जो है visit the website of high court of 36 गर्ट गर्ट की जो main website है उस पर जाना होगा यह main website का link है और इसे में जो है video के description box में डाल दूंगी ताकि आप लोग जो है डारेक्ट यहाँ पर पहुंच सकें काफी अच्छी vacancy है क्योंकि एक तो जो है यह vacancy इसमें जो all India candidate जो है वो apply कर सकते हैं दूसरा जो है यह permanent job है सरकारी job है और यहाँ पर pay skill काफी अच्छी है level 4 के according आपको मिलेगी पद का नाम है assistant grade 3rd, number of post कितनी है 143, तो last date आप जहान रखे 31 October 2023 जो है इसकी last date रहने वाली है एनी graduate student यहाँ पर apply कर पाएंगे तो चलिए मिलेंगे next video में thank you